जय हिंद दोस्तों, मैं Bhupendra Namdev. कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज हम रीजनिंग के सेक्शन को या रीजनिंग के पार्ट को सॉल्व करने वाले हैं। ये आप देख लो, part A general intelligent and reasoning. तो हो जाओ तैयार, करेंगे बिल्कुल फास्ट तरीके से प्रश्नों को सॉल्व। ये देख लो एग्जाम डेट और एग्जाम टाइम, पहली शिफ्ट का यह पेपर है। सब्जेक्ट में आप देख सकते हो कांस्टेबल जीडी एग्जामिनेशन 2022। और दोस्तों आपका जो प्रीवियस ईयर का जितना भी पेपर आप सॉल्व करोगे सेम वैसा ही आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा, इसलिए प्रीवियस ईयर के पेपर सॉल्व करना बहुत ज़रूरी होता है। और अपना स्कोर आप जरूर लिखिए लिखिएगा कि 20 में से आपके कितने अंक आपके रीजनिंग के बने हैं, ठीक है। तो ये रहा रीजनिंग का पहला प्रश्न। तो देखो आपके आगे, रुको एक मिनट, उसने क्या किया, आउटग्रो को ए लिख दिया, ठीक है। मैं आपको अच्छे से समझाता जाता हूँ, समझ में भी आना चाहिए, ठीक है। तो देखो आउटग्रो को ए लिख दिया है, थिनर को उसने ए लिख दिया है, तो पूछा है कि थाउट को क्या लिखा जाएगा। तो देखिए क्या लॉजिक लगा है। लॉजिक लगा है आपका, आगे के तीन अक्षर हैं ओ यू टी, तो ओ आता है पंद्रह पर, यू आता है इक्कीस पर, टी आता है बीस पर। इसको उसने जोड़ दिया, कितना लिख दिया, छप्पन लिख दिया। ये देखो छप्पन लिख दिया, ठीक है। वैसे ही उसने इसके भी तीन अक्षर उठाए, टी एच आई, तो टी आता है बीस पर, एच आता है आठ पर, आई आता है नौ पर, और इसको जोड़ दिया तो कितना लिख दिया, ये देखो यहाँ पर इसने सैंतीस लिख दिया। तो वैसे ही हम इसमें करेंगे, आगे के तीन अक्षर उठाएंगे, इसको मैं मिटा देता हूँ। आगे के तीन अक्षर उठाएंगे, टी आता है बीस पर, एच आता है आठ पर, ओ आता है आपका पंद्रह पर। हम इसको जोड़ देंगे, कितना हो जाएगा, तैंतालीस हो जाएगा। तो तैंतालीस किस ऑप्शन में है, तैंतालीस आपका इसमें नहीं है और इसमें नहीं है, बचे आपके दो ऑप्शन, ऑप्शन टू और ऑप्शन थ्री। इतना क्लियर। फिर देखो आपका जो चौथा अक्षर है जी का, जी का लिख दिया उसने यहाँ पर जी, ठीक है, और आर का लिख दिया उसने आर, ठीक है। वैसे ही उसने यहाँ देखो एन का उसने यहाँ पर देखो ए एन लिख दिया, और यहाँ पर एन का देखो उसने एन लिख दिया, जहाँ का तहाँ लिख दिया। तो वैसे ही हम इसमें करेंगे, यू का हम यू लिख देंगे, जी का हम जी लिख देंगे। फिर देखो अगला अक्षर, अगला अक्षर है पी, तो पी का उसने क्या लिख दिया, यहाँ अगला अक्षर है, अगला अक्षर है उसका ओ, क्या है ओ, तो ओ का लिख दिया उसने पी, तो ओ आता है पंद्रह पर, पी आता है सोलह पर, प्लस वन कर दिया। वैसे ही अगला अक्षर यहाँ पर ई, तो ई में प्लस वन करेगा तो एफ, तो इसने देखो यहाँ पर एफ लिख दिया, ठीक है। वैसे ही आपका ए है आपका एच, तो एच में अगर हम प्लस वन करेंगे, एच में प्रश्न वन करेंगे तो हो जाएगा आई। ठीक है, तो तैंतालीस यू जी आई किस ऑप्शन में है? तैंतालीस यू जी आई ऑप्शन थ्री में है, तो ऑप्शन थ्री ही आपका पूरा सही होगा, ऑप्शन टू गलत हो जाएगा। ठीक है, तो ऐसे प्रश्नों को ऐसे सॉल्व करना है। अगर कुछ समझ में ना आए, कुछ डाउट वगैरह हो तो बिल्कुल पूछ लेना। अगर आपको पता चल गया कि ऑप्शन थ्री सही है तो बस इतना आप करो और आगे बढ़ जाओ। पूरा प्रश्न सॉल्व करने के चक्कर में नहीं रहना कि नहीं हम तो पूरा सॉल्व करेंगे, ऐसा कुछ नहीं दोस्तों, क्योंकि टाइम आपको वहाँ पर बचाना है। और देखो अगला प्रश्न है सीरीज वाला, और ऐसे प्रश्नों में क्या है कि मोबाइल में आपको शायद साफ ना दिख पाए, उसके लिए मैं आपसे सॉरी बोलना चाहूँगा। अगर वैसे डिजिटल बोर्ड होता तो आपको साफ दिख पाता, फिर भी मैं आपको प्रयास करूँगा। देखिए आपका जो ये छः है, दूसरा कलर ले लेते हैं, ये जो आपका छः है आपका देखो ऐसे बढ़ रहा है, पूरी लाइन बढ़ रही कि नहीं बढ़ रही, मैं लाइन वहाँ खींच दिया, फिर देखो ये नीचे की ओर घटेगी, तो आपका जो छः है वो आएगा यहाँ पर कोने पर, इस जगह पर। ठीक है, तो इस ऑप्शन में नहीं है, ऑप्शन वन में नहीं है, ऑप्शन थ्री में नहीं है। एक लॉजिक समझ में आया। फिर दूसरा लॉजिक देखो, दूसरा लॉजिक आपका ये तीर है, ये तीर का देखो निशान ऐसा जा रहा है, यहाँ पर था, ठीक है, यहाँ पर आ गया, फिर यहाँ पर है, अब यहाँ पर पहुँच गया, अब कहाँ पर आएगा, यहाँ पर आएगा। ठीक है, ये थोड़ा स्क्रॉल हो गया, यहाँ पर आएगा। तो ऑप्शन टू में तो आपका ये त्रिभुज बना है तो ये तो गलत हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन फोर में ही आपका ऊपर की ओर है, तो ऑप्शन फोर ही आपका बिल्कुल सही होगा। ठीक है, ये देख लो ऑप्शन फोर बिल्कुल सही। पहला तो आपका छः का लॉजिक है, यूं गया और यूं आ गया। फिर आपका ये तीर का लॉजिक है, ये है ऐसा नीचे की ओर जा रहा है, फिर आपका ऊपर और फिर आपका यहाँ पर बनेगा। ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं थी। अगला देखिए, अगला प्रश्न है बहुत सरल है, यहाँ से यहाँ पढ़ने में कोई आपको टाइम वेस्ट नहीं करना। देखो भारत की मुद्रा क्या है, रुपया है। तो भैया डॉलर किस देश की मुद्रा है? तो डॉलर जो है वो आपका संयुक्त राज्य अमेरिका या यूएसए की क्या है, मुद्रा है, राष्ट्रीय मुद्रा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न दर्पण प्रतिबिंब वाला है और ऐसे प्रश्नों को शायद आपको अच्छे से ना दिख पाए, बाकी और प्रश्नों में कोई दिक्कत नहीं आएगी। इन प्रश्नों में क्या है कि सही से नहीं दिख पाता होगा आपको, ये तो मैं भी देख रहा हूँ क्योंकि बहुत छोटा करना पड़ता। इसमें आप एक देखो, ये वही ये वाली आकृति भर देख लो, बाकी सब सॉल्व हो जाएगा। देखो ये डॉलर का निशान है, जब दाईं ओर पलटेगा तो डॉलर का निशान आपका इस साइड हो जाएगा और जो आपका त्रिभुज ये ब्लैक ब्लैक बना है वो त्रिभुज आपका यहाँ पर आएगा। पहले आएगा पीछे साइड से डॉलर, तो पीछे साइड से यहाँ डॉलर है ही नहीं, ये भी गलत। यहाँ पर डॉलर है ही नहीं, ये भी गलत। यहाँ पर डॉलर है, डॉलर है ऑप्शन थ्री में भी है, ऑप्शन फोर में भी है। ठीक है, फिर आप नीचे का देखो एक काला काला, ये आपका ये व्रत बना है ना ऐसी काला काला, तो जब दाईं ओर जाएगा तो जो आपका व्रत है वो किस साइड आ जाएगा, वो आपका इस साइड आएगा ये व्रत। ठीक है, काला वाला व्रत। लेकिन आपका यहाँ पर सेम बना है तो ये गलत हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन फोर ही आपका बिल्कुल सही होगा। अगला देखो, अगला प्रश्न है सीरीज वाला, अब कोई दिक्कत नहीं आएगा। आकृति वाले प्रश्नों में क्या आया था कि मोबाइल में साफ साफ शायद आपको ना दिख पाए, ठीक है। फुल एच डी में कर लोगे पाँच सौ कितना सात सौ बीस पे या चार सौ अस्सी पे तो दिख जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। तीन सौ अस्सी, तीन सौ साठ पे कर लोगे तो दिख जाएगा। देखो अगला प्रश्न है सीरीज वाला, इसको देखो कैसे सॉल्व करते हैं। जे का हो गया जी, जे आता है दस पर, जी आता है सात पर, माइनस तीन, जी से डी माइनस तीन, डी से ए माइनस तीन, तो ए से माइनस तीन होगा तो ए के बाद आएगा जेड, जेड के बाद आएगा वाई, वाई के बाद क्या आएगा एक्स आएगा, ठीक है। फिर देखो अगला अक्षर आर से हो गया ओ, आर अठारह पर, ओ पंद्रह पर, माइनस तीन, ओ से माइनस तीन एल हो गया, एल से माइनस तीन आई हो गया, और आई से माइनस तीन होगा तो क्या होगा, आई आता है नौ पर, नौ में से छः जाएंगे बचेंगे, या नौ में से तीन जाएंगे बचेंगे छः, छः पे क्या आता है एफ आता है। एक्स एफ किसमें ऑप्शन में, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, ऑप्शन फोर में है, ऑप्शन फोर बिल्कुल सही। अगला देखो, अगला प्रश्न है आकृति वाला, और आपका जो बड़ी सी आकृति दी गई है ये आपको बताना है। इस बड़ी सी आकृति में जो आपके ऑप्शन दिए गए हैं वो बताना है कहाँ पर छिपी हुई है, कौन सी आकृति छिपी हुई है। तो अगर आप देखो ऑप्शन टू वाली आकृति छिपी हुई है, तो कहाँ पर है वो मैं आपको बता देता हूँ। इसको मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पर वो आपको आकृति दिख जाएगी, मैं उसे बना देता हूँ, ठीक है, कुछ इस प्रकार से बनेगी, ठीक है। तो ऑप्शन टू बिल्कुल सही होगा। अगला देखिए, अगला प्रश्न है, देखो ऐसे प्रश्नों को कैसे सॉल्व करना है, इसको बड़े ध्यान से देखना। चार का हो गया चौदह, छः का हो गया अठारह, तो यहाँ क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा ये आपको बताना है। तो चार का चौदह कैसे हो गया, चार में अगर आप प्लस तीन करोगे, चार में हम प्लस तीन करेंगे, ठीक है, तो कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। और सात का गुणा अगर आप दो में कर दोगे तो चौदह हो जाएगा। क्लियर। वैसे ही छः, छः में हम प्लस तीन करेंगे, वही लॉजिक लगाएंगे सेम, छः तीन नौ हो जाएगा, नौ का गुणा हम कर देंगे दो में, कितना हो जाएगा, अठारह हो जाएगा। देखो उसमें अठारह आ गया ये। वैसे ही अगर आप आठ ले लें ऑप्शन फोर से, और आठ में अगर आप तीन जोड़ दोगे तो कितना हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा। ग्यारह का गुणा आप कितने में कर दोगे, दो में कर दोगे, तो आपका कितना आ जाएगा, बाईस आ जाएगा। बाकी किसी ऑप्शन से ऐसा करने में नहीं आएगा, तो ऑप्शन फोर ही आपका बिल्कुल सही होगा। अगला देखिए, अगला प्रश्न है आपका क्रम व्यवस्था वाला, और ऐसे प्रश्न आपको दो जरूर देखने को मिलेंगे, तो घबराना बिल्कुल भी नहीं है। घबराना मतलब ऐसा मत समझना कि कठिन प्रश्न है, कोई कठिन प्रश्न नहीं, बिल्कुल सरल प्रश्न है। देखो छह व्यक्ति P Q R S T और यू एक दीवार पर उत्तर की ओर मुख करके बैठे हैं। तो भैया उत्तर की ओर मतलब इस साइड देख रहे हैं, तो ये आपका राइट होगा, ये आपका लेफ्ट होगा। क्लियर हो गया। तो हमने सीधी पंक्ति खींच दी, मतलब सीधी दीवार खींच दी, और भाई साहब इस साइड देख रहे हैं। तो प्रश्न को अब शुरू करते हैं। कह रहा है पी क्यू के बाईं ओर ठीक बगल में है, पी क्यू के बाईं ओर, तो पी आपका क्यू के बाईं ओर ठीक बगल में बैठ चुका है। आगे देखो फिर कह रहा आर क्यू के दाईं ओर ठीक बगल में, तो क्यू के दाईं ओर आर यहाँ पर बैठ जाएगा। फिर कह रहा है केवल एस आर और टी के बीच में बैठा है, केवल एस आर और टी, तो एस हम यहाँ बैठाएंगे और टी को यहाँ बैठाएंगे, तो भैया एस आर और टी के बीच में बैठ गया। फिर कह रहा है यू टी के दाईं ओर ठीक बगल में है, यू टी के दाईं ओर ठीक बगल में है, तो भैया यू को हम यहाँ बैठा देंगे। क्लियर हो गया। कितने व्यक्ति थे? छः व्यक्ति थे, बैठ गए छः को छः। अब प्रश्न में कह रहा है क्यू और एस के बीच कौन बैठा है, तो भाई साहब ये है आपका क्यू, ये है आपका एस, इसके बीच में कौन बैठा है? ये भैया आर बैठे हैं, आर भाई साहब, तो ऑप्शन थ्री बिल्कुल सही होगा, आर। अगला देखिए, अगला प्रश्न है देखो फलक वाला, ठीक है, फलक वाला आपका प्रश्न है और ऐसे प्रश्न को देखो कैसे सॉल्व करना है मैं आपको बता देता हूँ। उसने आपका नौ दर्शाने वाले फलक के विपरीत फलक पर स्थित संख्या ज्ञात कीजिए। तो नौ के विपरीत की संख्या आपसे पूछी है कि नौ के विपरीत कौन सी संख्या आएगी। तो देखो ऐसे को कैसे सॉल्व करना है, इसमें आप देखो ग्यारह है, इसमें इसमें भी ग्यारह है, सात इसमें है, सात इसमें भी है। तो जब ये दोनों संख्याएं समान हैं तो ये आपस में कट जाएंगी और भाई नेक्स्ट का इसमें नियम लगेगा, आपके आपस में कट जाएंगे सात और ग्यारह, ठीक है, कट जाएंगे तो आपका नौ का विपरीत हो जाएगा दस। ऑप्शन वन बिल्कुल सही, ठीक है। सभी में ऐसा होता है, किसी भी आपका प्रश्न हो सभी में ऐसा ही होगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, इसको देखिए, थोड़ा जूम कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखे। देखो ये आपका समीकरण दिया है, हम लिख लेंगे एक सौ सत्रह लिखेंगे। एक सौ सत्रह के बाद है माइनस, तो माइनस का अर्थ उसने यहाँ पर बताया है, माइनस का अर्थ है भाग, तो भाग को यहाँ लिख देंगे तेरह, ठीक है। तेरह के बाद है फिर आपका भाग, तो भाग का देखो उसने बताया है, भाग का अर्थ है गुणा, तो हम गुणा लिख देंगे, ठीक है, और छः कर देंगे। छः के बाद है प्लस, तो प्लस का अर्थ है माइनस, प्लस का अर्थ क्या है माइनस, तो माइनस का चिन्ह लगा देंगे और चौबीस लिख देंगे। चौबीस के बाद है गुणा, तो गुणा का अर्थ है प्लस, ये देखो प्लस, प्लस का चिन्ह लगाएंगे और छब्बीस लिख देंगे। आपका कुछ इस प्रकार से समीकरण बन जाएगा। इसको हम सॉल्व कर लेंगे। तो तेरह एकम तेरह, दूसरा कलर ले लो, तेरह एकम तेरह, ते, तेरह एकम तेरह, तेरह नम्मा एक सौ सत्रह, नौ बार जाएगा। और नौ का गुणा अगर आप छः में करोगे तो नौ छः कितना होता है, नौ छः आपका हो जाएगा चौवन, ठीक है, चौवन हो जाएगा। इसमें आपका चौवन प्लस का है और आपका छब्बीस प्लस का है, तो ये आपका जुड़ जाएगा। तो चौवन और छब्बीस कितना होता है, चौवन और छब्बीस, चौवन और छब्बीस होता है आपका अस्सी, और अस्सी में से माइनस चौबीस होंगे तो कितने बच जाएंगे आप, वो कितने बचेंगे आपके, छप्पन बचेंगे। कितने बचेंगे, छप्पन बचेंगे। तो ऑप्शन थ्री ही आपका बिल्कुल सही होगा। अगला देखिए, अगला प्रश्न कोडिंग डिकोडिंग वाला है और इसको भी बिल्कुल वैसे ही सॉल्व करेंगे, बिल्कुल आसान तरीके से। थोड़ा स्पीड में नहीं करवा रहा हूँ क्या? देखो समझो पहले इसको, समझ में भी आना चाहिए। देखो अकाउंट को वो ये लिख देता है, मैनर को ये लिख देता है, तो पैटर्न को क्या लिखा जाएगा? तो देखिए ए का लिख दिया उसने ई, तो ए आता है एक पर, ई आता है पाँच पर, प्लस चार। एम का लिख दिया उसने क्यू, एम आता है तेरह पर, क्यू आता है सत्रह पर, कितना हुआ? प्लस चार हुआ, ठीक है। तो वैसे ही हम पी में प्लस चार करेंगे तो पी आता है सोलह पर, सोलह में चार जोड़ेंगे हो जाएगा बीस, बीस पे आता है टी, ठीक है। फिर देखो अगला अक्षर सी का हो गया बी, सी आता है तीन पर, बी आता है दो पर, माइनस माइनस वन हो गया। तो ए में से माइनस देखो जेड यहाँ लिख दिया, तो ए में से माइनस करेंगे तो यहाँ पर जेड ही आएगा। फिर तीसरा अक्षर चेक करो, दूसरा कलर ले लो, तीसरा अक्षर में आपका सी का देखो यहाँ पर जी लिख दिया, तो सी सी का जब ये जी लिख दिया तो सी आता है तीन पर, जी आता है सात पर, प्लस चार कर दिया। यहाँ एन का उसने क्या लिख दिया, एन का आर लिख दिया, एन आता है चौदह पर, आर आता है अठारह पर, प्लस चार कर दिया। तो टी में भी हम प्लस चार करेंगे तो टी में अगर आप चार जोड़ोगे यानी टी आता है बीस पर, बीस में चार जोड़ोगे जोड़ोगे हो जाएगा चौबीस, चौबीस पे क्या आता है एक्स आता है। तो टी जेड एक्स इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, बाकी आपका ऑप्शन वन में भी है, ऑप्शन टू में भी है। अगला अक्षर चेक करो, ठीक है। अगला अक्षर है आपका यू का लिख दिया देखो यहाँ पर वाई, तो यू आता है इक्कीस पर, यू आता है इक्कीस पर, वाई आता है पच्चीस पर, ठीक है। वैसे ही आपका यहाँ पर देखो अगला अक्षर कौन सा था, ओ का, ओ एन का, ओ का था, तो ओ का क्या लिख दिया, ओ का लिख दिया यहाँ पर एन, तो ओ आता है आपका पंद्रह पर, ठीक है, एन आता है आपका, एक मिनट ये मिस्टेक हो रहा है यहाँ पर, मिस्टेक हो रही है भैया साहब, देखो उसमें एक अक्षर की वजह से मिस्टेक हो गई, आगे पीछे हो गया। देखो अब फिर से देख लो, ए का हो गया ई, अगर आपको भी समझ में आ गया होगा लेकिन फिर भी आपको समझ समझाना जरूरी है। देखो ए का हो गया ई, आपका प्लस चार हुआ, ठीक है। सेम हम पी में प्लस चार करेंगे तो पी आता है सोलह में, सोलह में चार जोड़ेंगे टी आ जाएगा। सी का हो गया बी, सी आता है तीन पर, बी आता है माइनस वन हो गया, ए में से माइनस वन करेंगे जेड आ जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पर देखो सी का हो गया जी, सी आता है तीन पर, जी आता है सात पर, आपका प्लस चार हो गया। तो टी में भी हम प्लस चार करेंगे तो हो जाएगा चौबीस, चौबीस पे क्या आता है, चौबीस पे आता है एक्स। फिर देखो आगे का अक्षर, तो चौथा अक्षर है आपका ओ, तो ओ का लिख दिया यहाँ पर एन, तो ओ आता है पंद्रह पर, एन आता है चौदह पर, माइनस वन। तो टी में से हम माइनस वन करेंगे तो कितना आएगा आपका एस आएगा, ठीक है। टी आता है बीस पर, एस आता है उन्नीस पर, बीस में से एक जाएगा उन्नीस बचेगा यानी एस।
फिर देखो आपका पांचवा अक्षर, तो पांचवा अक्षर है आपका कौन सा है? पांचवा अक्षर, पांचवा अक्षर है आपका यू. तो यू का देखो उसने वाई लिख दिया, तो यू आता है इक्कीस पर, वाई आता है पच्चीस पर, प्लस प्लस चार हो गए। वैसे ही हम ई में प्लस चार करेंगे तो ई आता है पाँच पर, पाँच में चार जोड़ेंगे तो हो जाएगा नौ, नौ पे आता है आई। इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें भी नहीं है, ऑप्शन वन ही बिल्कुल सही होगा। ठीक है, T Z X S I, T Z X S I, option one बिल्कुल सही। अगला देखो क्या है कि उसमें एक अक्षर आगे पीछे हो गया तो इतने में ही वो मिस्टेक हो गई, बाकी बिल्कुल सरल प्रश्न है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें। अगला प्रश्न देखिए, इसको भी आराम से बिल्कुल सॉल्व करेंगे जैसे उसको किया। कह रहा है सात व्यक्ति एफ एच के जी जे डी और एल एक सीधी पंक्ति में उत्तर की ओर मुख करके बैठे हैं। सेम वैसा ही प्रश्न है जो कि मैं पहले सॉल्व कर आया हूँ। चाहे तो होमवर्क के लिए ले लो, नहीं तो करवा देता हूँ, नहीं तो भाई ठीक है। तो कह रहा है जी के दाईं ओर केवल दो व्यक्ति बैठे हैं, जी के दाईं ओर केवल दो व्यक्ति बैठे हैं। फिर कह रहा है जे के बाईं ओर केवल दो व्यक्ति बैठे हैं, तो जे के बाईं ओर केवल कितने व्यक्ति बैठे हैं? दो व्यक्ति बैठे हैं, एक दो, ठीक है। फिर कह रहा है एच जी और जे के बीच में बैठा है, तो भैया आपका जो एच है वो जी और जे के बीच में बैठ गया। फिर कह रहा है आगे, फिर कह रहा है बैठा है, फिर कह रहा के जे और एल के बीच में बैठा है, के जे और एल के बीच में, तो भैया के आपका जे और एल के बीच में बैठ गया। फिर कह रहा है एफ जी और डी के बीच में बैठा है, एफ जी और डी के बीच में बैठा है, बैठ गया। फिर कह रहा है पंक्ति के दाएं छोर पर कौन बैठा है, तो दाएं छोर पर भाई साहब ये डी बैठे हैं। कौन बैठे हैं? डी बैठे हैं, तो ऑप्शन वन बिल्कुल सही। अगला देखो, अगला प्रश्न है, देखो ऐसा प्रश्न आपका एक अंक का पूछा जाता है, तो ऐसे प्रश्नों को कैसे सॉल्व करना है, बिल्कुल आसान तरीके से। तो इसको मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ ताकि आपको साफ साफ दिख जाए। अब देखो आपका ई सामान है, हम ई को काट देंगे, ठीक है। फिर आपका देखो एल है, एम है, एल है, एल है, तो सबसे पहले कौन आता है? पहले आता है भाई साहब एल, एम बाद में आता है, ठीक है। तो एल एल को हम काटेंगे, एल एल को हमने यहाँ से निपटा दिया। फिर देखो ई है, ए है, ए है, ई है, तो इनमें से कौन पहले आता है? पहले आता है ए वाला, तो हम ए वाले को सॉल्व करेंगे, ए ए वाला काट देंगे। फिर है आपका बी एस, तो बी एस में से कौन पहले आता है? पहले आता है बी, बी कितने में है? तीन में है।
फिर आएगा एस, तो एस कितने पर है, चार में है। इतना सॉल्व हो गया। अब बारी है ई की, तो हम ई को निपटाएंगे, हम निपटा दिए ई को। फिर है आपका जी और पी, तो कौन पहले आता है, पहले आता है जी, तो ये वाला निपट जाएगा, तो यहाँ आएगा एक। फिर आएगा पी, तो पी पाँचवें पे है, बचा आपका एक, तो वो है आपका एम वाला, तो दो, तीन सौ इकतालीस बावन, तीन सौ इकतालीस बावन ऑप्शन वन बिल्कुल सही होगा। जो भी समझ में आए बिल्कुल पूछ लेना, ठीक है। अगला प्रश्न है सीरीज वाला, और आपको क्वेश्चन मार्क के स्थान पर बताना है कौन सी संख्या आएगी। तो सीधा सा है आपका ये तेईस तेईस सभी संख्या में लिखा, हम तेईस तेईस को काट दो, इसको थोड़ा ध्यान से समझना, ठीक है, क्योंकि इसमें दो सीरीज बन रही हैं। ये तेईस तेईस को हम काट देंगे, आगे की जो दो संख्या है वो हटा दो, ये तेईस हटा दो मतलब, ठीक है, इससे कोई मतलब नहीं है आपको, ये तेईस से कोई लेना देना नहीं है। अब देखो, अब देखो छः सौ उनतीस और पाँच सौ तिरानवे का अंतर कितना होता है। एक मिनट आपको वो हटा देना, मैं जैसे कि आपको बताया, एक मिनट रुकिए, ठीक है। तो इस तेईस से हमें कोई मतलब नहीं, मैं यहाँ पर काट दिया, ध्यान से सुन लो। अब देखो छः सौ उनतीस और पाँच सौ तिरानवे का अंतर कितना होता है, छत्तीस होता है। पाँच सौ तिरानवे और पाँच सौ अड़सठ का अंतर कितना होता है, पच्चीस होता है। क्या लॉजिक लग रहा है अभी आपको समझ में नहीं आया होगा, आगे अक्षर निकालो। पाँच सौ तैंतालीस और पाँच सौ उनतालीस का अंतर कितना होता है, कितना होता है, चार होता है। यहाँ पर मैंने चार लिख दिया, इतना क्लियर हो गया। फिर आप देखोगे छत्तीस और पच्चीस का अंतर कितना होता है, नौ होता है, सॉरी नौ नहीं होता, ग्यारह होता है। यहाँ नौ नहीं लिखना, एक मिनट मिटा देता हूँ। क्या होता है, ग्यारह होता है। छत्तीस में से पच्चीस जाएंगे, कितने बचेंगे, ग्यारह बचेंगी, ठीक है। छत्तीस में से पच्चीस जाएंगी, ग्यारह बचेंगी। तो आपका लॉजिक इसमें ए लग रहा है। अगर हम इस पाँच सौ बावन को इस क्वेश्चन मार्क के स्थान पर लिख देते हैं, पाँच सौ बावन को यहाँ पर लिख देंगे अगर, ठीक है, तो पाँच सौ बावन, पाँच सौ अड़सठ और पाँच सौ बावन का अंतर कितना निकलेगा, सोलह निकलेगा, ठीक है। और पाँच सौ बावन और पाँच सौ तैंतालीस का अंतर निकलेगा आपका नौ, ठीक है। फिर हम इसका अंतर निकालेंगे तो पच्चीस का, पच्चीस और सोलह का अंतर होता है नौ, और सोलह और नौ का अंतर हो कितना होता है, सात होता है, और नौ और चार का अंतर पाँच होता है। तो कौन सी संख्या है, ये आपकी वही संख्या है, जैसे कि तीन, पाँच, सात, नौ, ग्यारह, तेरह, ये आपका सत्रह, पंद्रह, ये वाली संख्या है। तो ग्यारह, नौ, नौ के बाद सात, तो ऑप्शन थ्री आपका बिल्कुल सही होगा। और मुझे लगता है ये आपको समझ में नहीं आया होगा। इसमें आपकी ये संख्या लिखी है, पहले आएगा ग्यारह, ठीक है, फिर आएगा आपका नौ, नौ के बाद आएगा सात, सात के आएगा पाँच, ठीक है, सात के बाद पाँच। ये वाली आपका लग रहा है इसमें, मुझे क्या से आपको समझ में नहीं आया होगा, क्या करूँगा अब। इसमें सीरीज वाला है ना, दो सीरीज आ रही हैं, मुझे तो समझ में आ गया, लेकिन आपको शायद ना आया हो समझ में।
ऑप्शन समझा रहा हूँ ना, इसको छोड़ दो है, शायद तो समझ में आ गया होगा, शायद नहीं आया हो किसी कैंडिडेट को। अगला देख लो, देखो अगले में क्या है, एफ का जे लिख दिया, एफ आता है छः पर, जे आता है दस पर, चार प्लस, जे का एन लिख दिया चार प्लस, तो एन में हम चार प्लस करेंगे, एन आता है चौदह पर, चौदह में चार जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा आपका, हो जाएगा अठारह, अठारह पे कौन आता है आर, ऑप्शन फोर बिल्कुल सही। अगला देखो, अगला प्रश्न है कथन निष्कर्ष वाला, और सॉरी यार उस वाले प्रश्न में आपको क्या करूँ यार, उसमें नहीं समझ में आप, मुझे तो आ गया ठीक है, आपको भी आ गया हो, कुछ कैंडिडेट को आ गया हो, कुछ को समझ में नहीं आया होगा ठीक है, क्योंकि वो मैं ऑप्शन से समझाया ना, इसलिए शायद नहीं आया होगा समझ में, और जो पुराना कैंडिडेट होगा उसको तो शायद आ गया होगा। देखो कथन है आपका, कोई चाबी फ़ोन नहीं है, कोई चाबी क्या नहीं है, फ़ोन नहीं है, ठीक है, ये आपस में कट नहीं रहे हैं, रुक जाओ एक मिनट। कह रहा है कोई चाबी क्या नहीं है, फ़ोन नहीं है, ठीक है, फ़ोन नहीं है, क्लियर हो गया। फिर कह रहा है सभी चाबियां क्लिप हैं, सभी जो ये चाबियां हैं क्या हैं, क्लिप हैं, का से क्लिप, ठीक है, के से क्लिप, क्लियर हो गया। फिर कह रहा है आगे कुछ चाबियां टेबल हैं, जो कुछ ये चाबियां हैं क्या है ये, ये आपकी टेबल है, इसके अंदर बनेगा टेबल वाला, क्या है ये, टेबल है, ठीक है, कुछ चाबियां क्या हैं, टेबल है, ठीक है। अब इसका देखो कह रहा है कुछ क्लिप फ़ोन नहीं है, क्या कुछ क्लिप जो है वो फ़ोन है, नहीं है ना, तो ये वाला सही हो जाएगा। दूसरा कह रहा है कुछ टेबल फ़ोन नहीं है, क्या कुछ टेबल, ये टेबल वाला सर्कल, क्या ये कुछ टेबल आपके फ़ोन है, नहीं है, तो यही तो कह रहा कुछ टेबल फ़ोन नहीं है, तो ये भी सही हो जाएगा। फिर कह रहा कुछ क्लिप टेबल है, क्या कुछ क्लिप, क्लिप वाला सर्कल कौन सा है, ए है, क्या कुछ क्लिप आपका टेबल है, बिल्कुल है, आपका हरा वाला सर्कल आपका पीले वाले सर्कल को काट रहा, बिल्कुल है, तो ये भी आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो मतलब ऑप्शन वन सभी निष्कर्ष अनुसरण करते हैं। अगला देखिए, अगला प्रश्न है आपका सीरीज वाला, और इसको देखो कैसे सॉल्व करना है। संतावन और तिरसठ का अंतर होता है छः, ठीक है। तिरसठ और इकहत्तर का अंतर कितना होता है, तिरसठ और आपका इकहत्तर का अंतर होता है ए नौ, ए सॉरी ए छः तीन, एक मिनट, और आपका आगे क्या आएगा आपको बताना है। तो जैसे कि आप देख रहे हो छः से आठ हो गया, तो आठ से आपका क्या होगा, दो प्लस हो गए तो आठ से आपका होगा आगे दस, ठीक है। और दस को अगर हम इकहत्तर में जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा आपका, ऑप्शन थ्री इक्यासी हो जाएगा। समझ में आ गया। फिर आगे आप देखोगे तो प्लस बारह हुआ है और फिर आगे देखोगे तो प्लस चौदह हुआ है। ये आपका लॉजिक पूरा लगा है, तो ऑप्शन थ्री बिल्कुल सही। अगला प्रश्न है ब्लड रिलेशन वाला। देखो इसको कैसे सॉल्व करना है। देखो पहला समीकरण है P at the rate Q, तो एट द रेट का अर्थ है सी डी का पिता है, यानी पी किसका पिता है, क्यू का पिता है। तो पी को मैं यहाँ प्लस लिख देता हूँ क्योंकि ये पुरुष है यानी पिता है। फिर आपका प्लस, तो प्लस का अर्थ क्या है, सी डी का बेटा है, यानी क्यू आर का बेटा है। किसका बेटा है, आर का बेटा है। तो ये महिला हो जाएगी क्योंकि जब पिता पी हो गया तो बेटा है, तो फिर अब जो जिसका बेटा होगा महिला होगी क्योंकि वो माता पिता, पिता तो होगा बची माता, तो आर उसकी माता है, पी उसका पिता है। क्लियर। फिर इसका देखो, इसका मतलब है सी डी की बहन है, यानी आर एस की बहन है। क्या है, आर जो है वो किसकी बहन है, एस की बहन है। फिर आगे देखो, फिर है आपका ए वाला, तो इसका क्या अर्थ है, सी डी का पति है, यानी एस जो है वो किसका पति है, टी का पति है। तो ये महिला हो जाएगी यानी पति है जब इसका, और ये प्लस, प्लस हो जाएगा क्योंकि ये पुरुष है, पति है, ठीक है। तो क्या लॉज, क्या समझ में आया कि क्यू के जो माता पिता हैं, जिसमें आपका पिता पी है, माता आर है, ठीक है, और आर का जो भाई है वो है एस, और एस का जो बीबी है वो है टी। तो उसने प्रश्न में पूछा है टी क्यू से किस प्रकार संबंधित है, तो टी क्यू की क्या है, मामी होगी। क्या होगी, मामी होगी। मामा कौन होगा, एस होगा। मम्मी कौन होगी, आर होगी। पिता कौन होगा, पी होगा, ठीक है। और पी का अगर साला पूछे तो एस है, साली पूछे, अगर पी का साला पूछे तो क्या है, एस है, ठीक है। और साले की घरवाली क्या होगी, साली होगी, क्या होती है पता नहीं मुझे क्या होती है, साली होगी <laughs> पता नहीं यार, ठीक है, लेकिन आपका मामी होगी, ठीक है। एस मामा होगा, टी मामी होगी, ठीक है, और टी क्यू का भांजा होगा, नहीं टी क्यू का नहीं, क्यू टी का भांजा होगा, ठीक है। अगला देखो, अगला प्रश्न है कुत्ता चार, तो चिड़िया, कुत्ता के चार पैर होते हैं, चिड़िया के दो पैर होते हैं, ऑप्शन टू बिल्कुल सही। अगला प्रश्न है, इसको देखो कैसे सॉल्व करते हैं, मैथमेटिकल समीकरण वाला है, प्लस की जगह गुणा, गुणा की जगह प्लस, एक सौ बत्तीस बटे छः भाग लिखा है ना, छः के बाद आपका माइनस है चौबीस लिख देंगे। चौबीस के बाद गुणा है तो गुणा की जगह प्लस लिखना है, प्लस के बाद पाँच है, पाँच के बाद प्लस को क्या लिखना है, गुणा लिखना है, और नौ है, बराबर में आपका तैंतालीस आना चाहिए। ठीक है, कुछ इस प्रकार से आपका समीकरण बन जाएगा। इसको सॉल्व कर लेते हैं। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो छः का भाग बत्तीस में देंगे, छः कम छः आपका बाईस बार जाएगा। ठीक है, बाईस बार जाएगा तो बाईस और यहाँ गुणा करेंगे तो नौ अपना पैंतालीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, नौ अपना पैंतालीस हो जाएगा। पैंतालीस के बाद आप देखो कि पैंतालीस आपका प्लस का है और आपका बाईस प्लस का है, तो ये आपस में जुड़ जाएंगे, प्लस प्लस आपका जुड़ जाता है। तो बाईस और पैंतालीस कितना हो जाएगा, और बाईस और पैंतालीस तो पाँच दो सात हो जाएगा। ठीक है, और चार दो छः सड़सठ हो जाएगा, और इस सड़सठ में से आपके माइनस चौबीस होंगे, माइनस चौबीस होंगे तो आपका तैंतालीस आ जाएगा। तो ऑप्शन टू ही आपका बिल्कुल सही है। तो दोस्तों ये थे SSC GD के रीजनिंग के प्रश्न। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और मुझे ये जो प्री सर्कल में पेपर सॉल्व कराया हूँ, इसमें वो वाला प्रश्न आपको शायद समझ में नहीं आया होगा चौदह नंबर का, उसके लिए मैं आपको सॉरी बोलना चाहता हूँ। कई लोगों को आ गया होगा पर कई लोगों को नहीं आया होगा, सॉरी दोस्तों। तो फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद जय भारत। और डेली प्रीवियस ईयर के पेपर आप देखना, रीजनिंग के दो प्रीवियस ईयर के पेपर चलेंगे। जय हिंद जय भारत।